dissolution के केस में आपको कौन कौन सी अकाउंटिंग ट्रीटमेंट्स करनी है, हम वो बात करते हैं। हमें बड़ा सिंपल सा काम करना है कि हम बिजनेस को बंद कर रहे हैं। सो बिजनेस को हम क्या कर रहे हैं, क्लोज। बिजनेस को क्लोज करने का मतलब है कि आपको बुक्स ऑफ अकाउंट्स क्लोज करने हैं, ठीक है। आपको अपनी किताबें जो आपने स्टार्टिंग में बनानी शुरू करी थी ना, जर्नल, लेजर, ट्रायल, बैलेंस, ये सब कुछ बंद करना है क्योंकि बिजनेस बंद हुआ है। सो मेन फोकस है हमारा कि बिजनेस के बंद होने पे अकाउंटिंग भी क्लोज होनी है। अब आपको कुछ बातें याद रखनी है। फर्स्ट जो बात याद रखनी है वो है कि एसेट्स को आपको सेल करना है। देखो, जब आप बिजनेस बंद करोगे तो आपके पास जो भी एसेट्स होंगे, फर्नीचर, लैंड, बिल्डिंग, मशीनरी, हाँ, intangible asset like goodwill, trademark, patents, debtor, stock, bank का बैलेंस, आपको क्या करना है, इन सारे एसेट्स को आपने बेचना है। बेचने का पर्पस ये है कि सारे एसेट्स बेच के आपके पास कैश आ जाए। So you have to put all your assets on sale to generate cash in hand. तो आपके पास सारे एसेट्स बेचने हैं और कैश हाथ में लेके आना है। सबसे पहला आपका फोकस ये है। उसके बाद इस कैश का पर्पस क्या है, इस कैश से आप क्या करोगे, आप अपनी लाइबिलिटीज को पे करोगे। तो हम अपनी लाइबिलिटीज को पे ऑफ करेंगे। ये कौन सी लाइबिलिटीज आप सबसे पहले पे ऑफ करोगे? Outside liabilities. Outside liabilities को आप सबसे पहले पे करोगे। सर आउटसाइड लाइबिलिटीज का मतलब क्या है? आपके पास एक बैलेंस शीट होती है, इस बैलेंस शीट में यहां पर कैपिटल होता है, है ना। Let's say दो पार्टनर ए और बी हैं तो उनका एक कैपिटल है। उसके बाद आपके पास यहां पर बैंक का लोन है, आपने बैंक से लोन ले रखा है, क्रेडिटर्स हैं, बिल्स पेबल हैं, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस हैं। अब ये जो चीजें हैं ये क्या है? आउटसाइड लायबिलिटी, आउटसाइड लायबिलिटी। और ये क्या है? इनसाइडर लायबिलिटी, ठीक है। आउटसाइडर लायबिलिटी और इनसाइडर लायबिलिटी में फर्क क्या है? इनसाइडर लायबिलिटी मतलब बिजनेस के बिजनेसमैन, यानी कि पार्टनर्स को जो बिजनेस में पैसा वापस करना है वो इनसाइड लायबिलिटी है। और आउटसाइड लायबिलिटी क्या है कि पार्टनर के अलावा किसी को भी अगर पैसा देना है तो वो आउटसाइडर लायबिलिटी है। तो सबसे पहले हम जो कैश हमारे पास इकट्ठा हुआ है by selling all your assets, उस कैश का क्या करोगे आप? अपनी ये सारी लायबिलिटीज आप पे ऑफ कर दोगे, सबके पैसे उतार दोगे। आप बैंक को बोलोगे ये बैंक लोन तेरा उतार दिया, क्रेडिटर्स को सबको बुलाओगे एक एक करके सबके क्रेडिटर्स के पैसे आप चुका दोगे, बिल्स पेबल को ऑनर कर दोगे, सारे एक्सपेंसेस आउटस्टैंडिंग जो है वो भी आप पे ऑफ कर दोगे। सो होगा क्या, आपका कैश कम होना स्टार्ट हो जाएगा।
ठीक। अब लास्ट पॉइंट क्या होगा, जब सब सारे एसेट्स आपने बेच दिए और सारी लायबिलिटीज आउटसाइडर आपने चुका दी, अब कौन बच गया? एक तरफ आपके पास पार्टनर्स बच जाएंगे और एक तरफ आपके पास कुछ कैश बच जाएगा। होगा ये कि अब कुछ कैश जो बच गया है वो किसी लायबिलिटी को देने के लिए नहीं है और आपके पास कोई एसेट नहीं बचा अपार्ट फ्रॉम कैश। आप इस कैश का क्या करोगे? अब ये कैश आप पार्टनर्स में डिस्ट्रीब्यूट कर दोगे कि ए पार्टनर को थोड़ा कैश मिल जाएगा और थोड़ा कैश बी पार्टनर को मिल जाएगा। ऐसा करने से क्या होगा कि पार्टनर भी आ, उनकी लायबिलिटी भी खत्म हो जाएगी और आपके पास कैश भी नहीं बचेगा। इससे आपके ये सारे एसेट्स भी खत्म, आपकी ये सारी लायबिलिटीज भी खत्म और आपका बिजनेस भी खत्म। सो, आपको ये काम करना है जो मैंने आपको बताया है। ये मैंने थोड़ा आपको ब्रीफली बताया है, अब थोड़ा डिटेल में हम आगे चलते हैं। हम एक काम करते हैं, मैं आपको एक बैलेंस शीट दिखाता हूं पहले और फिर हम उस बैलेंस शीट से थोड़ा आगे स्टडी करना स्टार्ट करेंगे। So let's say this is a balance sheet as on thirty first of March two thousand twenty. ये वो बैलेंस शीट है जिस दिन आप dissolution कर रहे हो। सो, आपका स्टार्टिंग पॉइंट हमेशा क्या होगा? आपका स्टार्टिंग पॉइंट हमेशा ये होगा कि आपके पास एक बैलेंस शीट होनी चाहिए। कौन सी डेट की बैलेंस शीट होनी चाहिए? जिस डेट पे आप अपनी dissolution कर रहे हो, जिस डेट पे आप अपना बिजनेस बंद कर रहे हो। Because जिस दिन आप अपना बिजनेस बंद कर रहे हो आपको डिटेल चाहिए कि आपकी क्या लाइबिलिटीज हैं और आपके पास क्या एसेट्स हैं, राइट। अब मैं कुछ लाइबिलिटीज लिख रहा हूं और कुछ एसेट्स लिख रहा हूं, आप थोड़ा ध्यान देना। एसेट्स में मैं लिख रहा हूं यहां पर trademark, patent, building, furniture, stock, debtors, bank balance, cash and P and L account का यानी कि लॉस का बैलेंस, ठीक। और ये बैलेंस शीट आपकी टैलिड है इस तरफ, तो यहां भी टैलिड ही होगी। एसेट साइड पे आपको यहां पर नजर आ रहा होगा कैपिटल, सॉरी लाइबिलिटी साइड पे आपको नजर आ रहा होगा कैपिटल, ए का कैपिटल और बी का कैपिटल। उसके बाद आपको यहां पर नजर आ रही है जनरल रिजर्व। उसके बाद यहां पर आ रहा है Mister A's loan account, bank loan account उसके बाद creditors, bills payable, outstanding expenses, और ये आपकी बैलेंस शीट टैलिड है। सो, मैं एक हाइपोथेटिकल सिचुएशन लेके चल रहा हूं जहां पर हम बिजनेस बंद कर रहे हैं thirty first of March two thousand twenty को, और thirty first of March two thousand twenty के डेट पे आपके पास एक बैलेंस शीट है, उसमें कुछ एसेट्स और कुछ लायबिलिटीज आपको नजर आ रही है। अब हमें क्या करना है, फर्स्ट काम जो हमें करना है वो है कि हम एक नया अकाउंट स्टार्ट करने वाले हैं जिसका नाम है realisation account. क्या अकाउंट बना रहे हैं हम? Realisation account. Admission, retirement, death और change in profit share ratio, इन सभी केसेस में हमने क्या कौन सा अकाउंट बनाया था? Revaluation account. Revaluation account का पर्पस ये था कि आप अपने एसेट्स और अपने लायबिलिटीज को न्यू वैल्यू या रीवैल्यूड वैल्यूज पे लाना चाहते हो। पर यहां पर जहां पर आप बिजनेस को बंद कर रहे हो, डिसॉल्व कर रहे हो अपने फर्म को, यहां पर आप रीवैल्यूएशन अकाउंट बनाने का पर्पस नहीं है, because you do not need to revalue your assets. What you have to do, you have to sell your assets and pay off your liabilities. उसके लिए आप कौन सा अकाउंट बनाओगे? Realisation account. ठीक, अब realisation account बनाने का पर्पस क्या है? इसका पर्पस है कि आप अपनी बुक्स को क्लोज करना चाहते हो, यानी कि आप क्लोज करना चाहते हो एसेट और लायबिलिटीज को। सो, पहला पर्पस realisation account बनाने का क्या है कि आप अपने एसेट्स और अपने लायबिलिटीज के अकाउंट को क्लोज करना चाहते हो। क्लोज कैसे होंगे और कौन कौन से अकाउंट्स क्लोज होंगे, हम ये बात करते हैं। हर एसेट, हर लायबिलिटी को आपको रीवैल्यूएशन अकाउंट में ट्रांसफर नहीं करना है। First step is you need to identify और अंडरस्टैंड कि कौन से एसेट्स को आपने रियलाइजेशन के अकाउंट में ट्रांसफर करना है और कौन सी लायबिलिटी को आपने रियलाइजेशन अकाउंट में ट्रांसफर करना है। मैं वो लिख रहा हूं। हर इंटेंजिबल एसेट को हर इंटेंजिबल एसेट को आप रियलाइजेशन अकाउंट में ट्रांसफर करोगे। हर टेंजिबल एसेट को आप realisation account में ट्रांसफर करोगे। यानी कि एसेट्स का बड़ा सिंपल सा काम है, आपने सारे एसेट्स ट्रांसफर करने हैं realisation account के अंदर और आपकी एसेट्स क्लोज हो जाएंगे। कौन कौन से एसेट्स आपने ट्रांसफर नहीं करने हैं? बैंक को ट्रांसफर नहीं करना है, ये ट्रांसफर नहीं होगा realisation account में, ये ट्रांसफर नहीं होगा realisation account में, और ये भी ट्रांसफर नहीं होगा realisation account में। तो हमारे को क्या समझ आया, हमने एक नया अकाउंट बनाना है realisation account.
सारे एसेट्स हमको रियलाइजेशन में ट्रांसफर करने हैं, चाहे वो टेंजिबल हो चाहे वो इंटेंजिबल हो। पर कुछ ऐसे अकाउंट्स हैं एसेट साइड पे बैलेंस शीट के नजर आते हैं जिनको ट्रांसफर नहीं करना है, वो है बैंक अकाउंट, कैश अकाउंट और पी एन एल अकाउंट, या फिर कोई लॉसेस अगर यहां पर नजर आ रहे हैं आपको। क्लियर सर? इसका मतलब क्या होता है कि एसेट्स को रियलाइजेशन में ट्रांसफर करना है। हम जब एक नया अकाउंट बनाएंगे, realisation account, ठीक, डेबिट और क्रेडिट साइड होगी उसकी। हम क्या करेंगे, हम ये जितने भी एसेट्स हमने लिखे हैं जिनको हमने बोला कि ट्रांसफर करना है रियलाइजेशन में, इन सभी को हम यहां पर ट्रांसफर कर देंगे। कैसे ट्रांसफर करोगे सर? ऐसे, to trademark, to patents, to building, to furniture, to stock, to debtors. कौन सी वैल्यूज लोगे आप? ये जो यहां पर वैल्यूज आएंगी यही वैल्यूज आपने यहां पर रिकॉर्ड कर देनी है। That means all assets which are marked here will be transferred to the debit side of realization account at their book value, at their value appearing in the balance sheet. ठीक हो गया, सबसे पहला काम हमने ये करना। उसके बाद हम लायबिलिटीज को भी ट्रांसफर करेंगे realisation account. कौन कौन सी लायबिलिटीज ट्रांसफर होंगी? सारी आउटसाइड लायबिलिटीज ट्रांसफर होंगी, सारी आउटसाइड लायबिलिटी। तो ये ट्रांसफर नहीं होगा because ये तो इनसाइडर है, इनसाइडर मीन पार्टनर है। जनरल रिजर्व भी ट्रांसफर नहीं होगी because general reserve तो कैपिटल अकाउंट में ही डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगी। मिस्टर ए का लोन, मिस्टर ए कौन है? इनसाइडर है, तो ये भी ट्रांसफर नहीं होगा। क्लियर? बैंक लोन आउटसाइडर है, क्रेडिटर आउटसाइडर है, बिल पेबल आउटसाइड लायबिलिटी है और आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस भी आउटसाइड लायबिलिटी है। ये सारे के सारे आपने ट्रांसफर करनी है। अब कैसे ट्रांसफर करोगे आप? इन सभी को आप उठाओगे यहां से और आप रियलाइजेशन के क्रेडिट साइड पे ट्रांसफर कर दोगे। सर कैसे करोगे? ऐसे, by bank loan, by creditors, by bill payable and by outstanding expenses. So हमने क्या किया, हमने ये जो वैल्यूज इसके आगे आ रही होंगी यहां पर, हमने इसी वैल्यू पे ये वाले अकाउंट सारे के सारे जो आउटसाइडर लायबिलिटी है वो यहां पर ट्रांसफर कर दिए। क्लियर हुआ? कौन कौन से अकाउंट हमने नहीं ट्रांसफर किए? हमने कैपिटल अकाउंट्स नहीं ट्रांसफर किए, और जो भी चीजें हम कैपिटल अकाउंट में बंद करते हैं वो ट्रांसफर नहीं करेंगे। जैसे कि रिजर्व ने कैपिटल अकाउंट में डिस्ट्रीब्यूट होना है, ओल्ड पार्टनर ओल्ड रेशो, है ना, यही सीखा था हमने, तो ये ट्रांसफर नहीं होगा। यहां पर पी एन एल लॉस है, ये भी कहां जाना है, ओल्ड पार्टनर ओल्ड रेशो के हिसाब से ए और बी के अकाउंट में, तो ये भी ट्रांसफर नहीं होगा। सो, अब और ये जो इनसाइडर लाइबिलिटी है, ये लोन अकाउंट, ये भी ट्रांसफर नहीं होगा। अब एक बात ध्यान से सुनना, जब मैं बोलता हूं कि एसेट्स और लाइबिलिटीज को आपने बैलेंस शीट से उठा के realisation account में ट्रांसफर कर दिया, इसका मतलब ये होता है कि जो भी जो भी एसेट और जो भी लाइबिलिटी आपने यहां पर डाल दी, उन सभी के लेजर अकाउंट खत्म हो चुके हैं, उनका बैलेंस खत्म हो चुका है। देखो आपने एंट्री क्या पास करी, आपने बोला realisation account डेबिट, है ना, आपने realisation account को डेबिट किया और आपने ये सारे एसेट्स को क्रेडिट कर दिया। अब देखो अगर एसेट को क्रेडिट कर दोगे तो होगा क्या, एसेट का अकाउंट बंद हो जाएगा, उसमें बैलेंस खत्म हो जाएगा। तो हम क्या बोल रहे हैं कि ट्रेडमार्क खत्म हो गया, पेटेंट का अकाउंट बंद हो गया, बिल्डिंग अकाउंट भी बंद हो गया, फर्नीचर, स्टॉक और डेटर, ये सारे अकाउंट क्या हुए, क्लोज हो गए। ठीक। सिमिलरली हमने यहां पर एंट्री क्या पास करी, आपने बोला realisation account क्रेडिट और बैंक के लोन को आपने डेबिट कर दिया, क्रेडिटर डेबिट कर दिए, बिल पेबल डेबिट कर दिया, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस डेबिट कर दिए। डेबिट करने का मतलब क्या है, अगर आप लाइबिलिटी को डेबिट कर दोगे तो लाइबिलिटी अकाउंट बंद हो जाएगा, तो ये भी क्लोज हो गए सारे के सारे अकाउंट। समझ आया आपको? इसका मतलब इस बैलेंस शीट में अब आपको ये नहीं दिखने चाहिए, ठीक है। जो एसेट और जो लाइबिलिटी अकाउंट आपने रियलाइजेशन में ट्रांसफर कर दिए, अब वो अकाउंट्स क्लोज हो चुके हैं। इसका मतलब क्या है, ट्रेडमार्क अब ट्रेडमार्क नहीं है, ट्रेडमार्क का क्या नाम बन गया अब, realisation account. बिल्डिंग अब बिल्डिंग के नाम से डेबिट क्रेडिट नहीं होने वाली इसके बाद, realisation account बनने के बाद बिल्डिंग बिल्डिंग नहीं है, बिल्डिंग क्या है, रियलाइजेशन। फर्नीचर फर्नीचर नहीं है, फर्नीचर क्या है, realisation. Stock, debtor, trademark, patent, bank loan, creditor, bill payable, outstanding expenses, all assets, all liabilities transfer to realisation account, they have been closed. वो अकाउंट बंद हो चुके हैं और उन सभी के नाम अब क्या हो गए हैं, उन सभी के नाम बन गए हैं realisation account. ठीक हो गया, क्लियर है?
पर सर जो अकाउंट आपने क्लोज नहीं करे थे, जैसे कि कैपिटल अकाउंट ए और बी का, जनरल रिजर्व, मिस्टर ए का लोन और P N L account, cash account और बैंक अकाउंट, इनका क्या करेंगे? बड़ा सिंपल सा काम, जनरल रिजर्व और पीएनएल, यानी कि जो काम आप एडमिशन, रिटायरमेंट और डेथ में कर रहे थे, क्या कर रहे थे कि कोई भी जनरल रिजर्व हो, कोई रिजर्व हो, कोई प्रॉफिट हो, कोई लॉस हो, कोई miscellaneous expenditure not written off हो, एडवर्टाइजमेंट सस्पेंस अकाउंट हो, ये सारे अकाउंट आप क्या करते थे, ओल्ड पार्टनर ओल्ड रेशियो में ट्रांसफर करते थे। सो ये जो मैंने ग्रीन कलर किया है इसका मतलब क्या है कि ये कहां चले जाएंगे, पार्टनर के कैपिटल अकाउंट में। और जैसे ही आप ये पार्टनर के कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफर करोगे तो होगा क्या, ये अकाउंट भी बंद हो जाएगा और ये अकाउंट भी बंद हो जाएगा। क्लियर? अब कौन से अकाउंट ओपन है? अब सर एक तो कैपिटल अकाउंट ओपन है, लोन अकाउंट ओपन है मिस्टर ए का, बैंक अकाउंट ओपन रह गया और कैश अकाउंट ओपन रह गया। ठीक है, ये अकाउंट ओपन रहने देंगे अभी हम, इनका अभी हम कुछ नहीं करेंगे। यहां तक क्लियर हो गया आपको? अब हमने realisation account बनाया था, उसका फर्स्ट स्टेप हमने सीख लिया कि कुछ एसेट्स बैलेंस शीट से उठा के डेबिट करना है रियलाइजेशन में और कुछ लायबिलिटीज बैलेंस शीट से उठा के क्रेडिट साइड पे डालनी है रियलाइजेशन। ऐसा करने से आपका first step of the realisation account पूरा हो जाता है। और अब हम सेकंड स्टेप पे आएंगे। सेकंड स्टेप क्या है उसको समझने के लिए मैं अब आपको एक स्टोरी समझाता हूं। कोई भी एसेट कोई भी एसेट जो बिजनेस के पास है उसके तीन काम कर सकता है business. At the time of closing the business उसके तीन काम किए जा सकते हैं। या तो वो एसेट को सेल ऑफ कर दिया जाएगा, बेच दिया जाएगा, ठीक, या उस एसेट को दे दिया जाएगा टू पे अ लायबिलिटी, यानी कि एक क्रेडिटर आया और क्रेडिटर हमारे से अपने पैसे मांग रहा था, हमने अपना फर्नीचर उठा के उस क्रेडिटर को दे दिया और हमने बोला ये फर्नीचर तेरे को दे दिया, अब तू जा, अब तेरे पैसे हमने पे कर दिए। That means the asset can either be sold off और it can be given to settle a liability. दो काम हो गए। और तीसरा काम क्या है, it can be taken over by a partner. ऐसा भी तो हो सकता है कि हम फर्नीचर को बेचते नहीं है, हम फर्नीचर को किसी क्रेडिटर को भी नहीं देते, और पार्टनर ए कहता है कि ये फर्नीचर, ये जो कुर्सी है ये मेरी बड़ी आ, मतलब खास है, मैं चाहता हूं कि ये कुर्सी मैं अपने घर ले जाऊं। सो हो सकता है ना कि that asset can be taken over by a partner. So these are the three options available for any asset available with the business at the time of dissolution. या तो हम उसको बेच देंगे, पहला काम, या फिर हम उसको किसी लाइबिलिटी को सेटल करने में दे देंगे, या फिर तीसरा काम, वो पार्टनर उसको उठा के ले जाएगा। ठीक, अब समझना, मान लेते हैं इस एसेट का नाम मान लेते हैं इस एसेट का नाम फर्नीचर है, और ये जो फर्नीचर बैलेंस शीट में था, ये दस हजार रुपए का फर्नीचर बैलेंस शीट में पड़ा था। क्लियर है? जैसे कि ये हमने बैलेंस शीट बनाई है, यहां पर ये दस हजार रुपए का नजर आ रहा था। तो मुझे बताओ सबसे पहला काम आपने क्या किया होगा? सर हमने क्या किया होगा, हमने ये फर्नीचर उठा के रियलाइजेशन में ट्रांसफर कर दिया होगा और हमने बोला होगा रियलाइजेशन के अंदर टू फर्नीचर यहां पर दस हजार। तो इसका मतलब आपने एक एंट्री पास करी होगी, आपने एक एंट्री पास करी होगी। सबसे पहले एंट्री क्या पास करी होगी, realisation account को आपने डेबिट किया दस हजार रुपए से और आपने फर्नीचर अकाउंट को क्रेडिट कर दिया, ठीक है, दस हजार रुपए। My question to you is, ये एंट्री का इफेक्ट क्या है? ये एंट्री का इफेक्ट ये है कि ये जो फर्नीचर अकाउंट है, ये फर्नीचर अकाउंट क्लोज हो गया है बुक्स में। फर्नीचर को आपने, एसेट को आपने क्रेडिट कर दिया। जैसे ही आप एसेट को क्रेडिट करोगे, फर्नीचर का अकाउंट अब कोई बैलेंस नजर नहीं आएगा, उसमें कोई बैलेंस दिखेगा नहीं। सो फर्नीचर अकाउंट बुक्स में क्लोज हो गया। पर क्या ये फर्नीचर बिजनेस में है हमारे पास? हाँ। तो अब मैं क्या बोल रहा हूं, फिजिकली फिजिकली तो बिजनेस में फर्नीचर एग्जिस्ट कर रहा है, अभी भी बिजनेस की शॉप के अंदर वो फर्नीचर दिख रहा है, पर बिजनेस की बुक्स के अंदर वो फर्नीचर क्लोज हो चुका है because आपने एक जर्नल एंट्री पास कर दी है। तो अब हुआ क्या कि फर्नीचर बुक्स में नहीं है पर फिजिकली फर्नीचर है। अब उस फर्नीचर का आप क्या कर सकते हो सर? या तो हम उसको बेच सकते हैं, या हम किसी को दे सकते हैं, या कोई पार्टनर लेके जा सकता है। मैंने बोला कि ये जो फर्नीचर था दस हजार रुपए का, हमने इस फर्नीचर की नीलामी करी, हमने इसको सेल करने के लिए ओ एल एक्स पे डाल दिया या क्विकर पे डाल के हमने इसको बेचने की कोशिश करी, और एक व्यक्ति हमारे पास आया जिसने बोला कि मुझे नौ हजार रुपए में ये फर्नीचर लेना है आपसे। तो हमने उससे नौ हजार रुपए लिए और हमने अपना फर्नीचर बेच दिया। अब जब फर्नीचर बेच दिया तो मुझे बताओ आप क्या जर्नल एंट्री पास करोगे? नौ हजार रुपए में आपने ये फर्नीचर बेच दिया, क्या जर्नल एंट्री पास करोगे? आप बोलोगे cash account debit nine thousand, आपके पास नौ हजार रुपए कैश आ जाएगा, और आप बोलोगे टू realisation account, आपका फर्नीचर चला गया। देखो मैंने आपको बोला था कि जब आप ये सारे एसेट्स और ये सारी लायबिलिटीज ट्रांसफर कर दोगे realisation account के अंदर, तो हर एसेट और हर लायबिलिटी का नाम सब्स्टिट्यूट हो जाएगा realisation account से। यानी कि फर्नीचर अब फर्नीचर नहीं रहेगा, रियलाइजेशन हो जाएगा। ट्रेडमार्क अब ट्रेडमार्क नहीं रहेगा, अब वो रियलाइजेशन हो जाएगा। क्रेडिटर अब क्रेडिटर नहीं है, अब वो रियलाइजेशन हो गया है, because आपका वो जो फर्नीचर अकाउंट था वो क्लोज हो चुका था बुक्स में। तो जब एक एसेट अकाउंट क्लोज हो चुका है तो आप यहां पर यहां पर फर्नीचर अकाउंट यूज नहीं कर सकते हो, because अब फर्नीचर आपके पास है ही नहीं बुक्स में। जब जो चीज आपके पास बुक्स में है ही नहीं, आप उसको क्रेडिट नहीं कर सकते। So instead of using the asset name, आप कौन सा नाम यूज करना स्टार्ट करोगे अब? Realisation account. Clear हुआ? अब ये एंट्री आपने पास करी जब आपने फर्नीचर को बेचा। आपने फर्नीचर को बेचते समय ये नहीं सोचना कि सर दस हजार का फर्नीचर नौ हजार में बेचा, लॉस हो गया एक हजार का, या उल्टा भी हो सकता था दस हजार का फर्नीचर बारह हजार में बेच देते तो प्रॉफिट होता दो हजार का। आपने प्रॉफिट और लॉस के बारे में नहीं सोचना। क्यों नहीं सोचना? क्योंकि जो realisation account है उसमें सब कुछ करने के बाद सब कुछ करने के बाद या तो टू प्रॉफिट ट्रांसफर करना पड़ेगा आपको या बाय लॉस ट्रांसफर करना पड़ेगा। That means जैसा काम आप रिवैल्यूएशन अकाउंट में करते थे, रिवैल्यूएशन अकाउंट अपने आप ही बता देता था ना एंड में कि इतना प्रॉफिट हुआ है या इतना लॉस हुआ है। realisation account भी अपने आप बता देगा एंड में कि हमारे को प्रॉफिट हुआ है कि लॉस हुआ है। So you do not have to keep on judging at every point कि हमें प्रॉफिट हो रहा है कि लॉस हो रहा है। तो आपने प्रॉफिट लॉस के बारे में चिंता नहीं करनी है। क्लियर हुआ? सो, जब आप एसेट बेच दोगे तो आप एंट्री क्या पास करोगे? Cash account debit to realisation. और इस एंट्री को आप पोस्ट कैसे करोगे? अब आप पोस्टिंग भी सीख लो। ये रहा realisation account. Realisation account को आपने करना है क्रेडिट, और डेबिट किसको करना है? कैश को। तो आप यहां लिखोगे by cash account nine thousand. यहां पर ब्रैकेट में लिख सकते हो आप कि ये पैसा फर्नीचर का है। क्लियर हो गया? चलो थर्ड काम पहले देखते हैं। पार्टनर ए कहता है कि ये जो दस हजार का फर्नीचर है, ये फर्नीचर बेचो मत, ये फर्नीचर मुझे दे दो। I want to take this furniture and take it to my home. So हमने बोला ठीक है, ये दस हजार का फर्नीचर तू ले ले। लेकिन पार्टनर ए कहता इस दस हजार के फर्नीचर के बदले मेरे से आप दस हजार रुपए मत लेना, मेरे से आप आठ हजार रुपए लेना। जब भी आप मेरे को पैसे दोगे एंड में बिजनेस बंद करते समय, तो मेरे से आप इस फर्नीचर के आठ हजार रुपए ले लेना। तो हमने कहा ठीक है। सो हमने ये फर्नीचर उठा के किसको दे दिया? पार्टनर ए को। लेकिन वैल्यू क्या रखी है? आठ हजार रुपए। एंट्री क्या पास करोगे? आप बोलोगे ये फर्नीचर किसके पास गया? ए के पास, डेबिट the receiver. तो आप बोलोगे A's capital account debit आठ हजार टू। अब आपका फर्नीचर चला गया, टू फर्नीचर नहीं कर सकते because furniture का नाम फर्नीचर नहीं है, फर्नीचर का नाम क्या है? रियलाइजेशन। तो आप लिखोगे टू realisation account आठ हजार। क्लियर है? तो ये अकाउंट आपने यूज किया है फर्नीचर की जगह पे। अब ए को आपने डेबिट किया और रियलाइजेशन को क्रेडिट किया, तो ये रियलाइजेशन की पोस्टिंग यहां पर आ जाएगी। कैसे? बाय एज कैपिटल अकाउंट आठ हजार। क्लियर हुआ? सो एसेट को अगर एक पार्टनर ले जाए या एसेट को अगर आप बेचो तो आप ये ट्रीटमेंट करते हो। थर्ड जो ट्रीटमेंट रह गई हमारी वो है ये लायबिलिटी। अब इसको समझो, एक व्यक्ति है राम, जो हमारा कौन है? क्रेडिटर, और इस क्रेडिटर के हमने बारह हजार रुपए देने थे। ठीक, हमारे पास एक फर्नीचर पड़ा है जिसकी वैल्यू कितनी है? दस हजार रुपए। इन दोनों को ही हमने कहां पे ट्रांसफर कर दिया होगा अभी तक? रियलाइजेशन में। So we have already transferred these to realisation. Sir अगर हमने इसको रियलाइजेशन में ट्रांसफर कर दिया तो प्लीज realisation account बनाओ। तो realisation account मैं आपको बता रहा हूं कैसा दिखेगा। आपने जब ये फर्नीचर को रियलाइजेशन में ट्रांसफर किया तो आपकी एंट्री यहां पर आई होगी टू फर्नीचर, है ना। जब आप बैलेंस शीट से फर्नीचर की वैल्यू को ट्रांसफर करोगे तो आप लिखोगे टू फर्नीचर अकाउंट दस हजार, ठीक। और ये जो क्रेडिटर है राम, इसको आपने यहां पर ट्रांसफर किया होगा आप बैलेंस शीट से, तो आप लिखोगे बाय राम कितना? बारह हजार। ये तो सबसे पहला काम किया आपने, एसेट और लाइबिलिटी को ट्रांसफर किया रियलाइजेशन में। ऐसा करने से क्या हुआ, राम का अकाउंट क्लोज हो गया, फर्नीचर का अकाउंट क्लोज हो गया। ये दोनों ही किस नाम से अब हमारे पास अवेलेबल है? realisation account में अवेलेबल है। ये दोनों के दोनों कहां पर अवेलेबल है? ये भी रियलाइजेशन में है, ये भी रियलाइजेशन में है। इसका मतलब राम राम नहीं है, रियलाइजेशन है, और फर्नीचर फर्नीचर नहीं है, रियलाइजेशन। क्लियर हो गया? अब बुक्स में तो राम अकाउंट क्लोज हो गया, बुक्स में तो फर्नीचर अकाउंट क्लोज हो गया, पर फिजिकली या एक्चुअली हमने राम के अभी भी बारह हजार रुपए देने हैं और हमारे पास अभी भी फर्नीचर अपनी शॉप में नजर आ रहा है। तो हमने राम को फोन लगाया, हमने राम को बुलाया, राम हमने तेरे पैसे देने हैं, हमारे पास आ जा, हम बिजनेस बंद कर रहे हैं। तो राम फटाफट अपनी साइकिल पे हमारे पास आ गया और कहता मेरे पैसे मुझे दे दो। सो राम अपने कितने रुपए मांगेगा हमसे? बारह हजार रुपए। अब हमने राम को बोला देख हमारा बिजनेस तो हो रहा है बंद और पैसा हमारे पास तेरे को देने के लिए है नहीं, पर हमारे पास एक फर्नीचर पड़ा है एक काम कर, तू ये फर्नीचर हमसे ले जा और मान ले कि हमने तेरे पैसे तुझे दे दिए। इसका मतलब once we give this furniture to you, तेरा कोई भी पैसा अब हमारे से लेने वाला नहीं होगा। क्लियर हुआ? इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं giving asset to settle a liability, यानी कि हमने अपनी एक लायबिलिटी को सेटल करने के लिए एसेट उठाया और उसको दे दिया। एंट्री क्या पास करोगे अब आप? आपने बारह हजार जो राम को देने थे उसके बदले आपने दस हजार रुपए का फर्नीचर राम को दे दिया और आपने बोला अब ना राम को कोई पैसे देने हैं और ना ही अब फर्नीचर के हमने पैसे किसी से लेने हैं। तो ना फर्नीचर हमारे पास बचा और ना ही हमारे पास राम की लायबिलिटी है। तो इसकी बुक्स में जर्नल एंट्री क्या पास करोगे? सोचो, बुक्स में जर्नल एंट्री तो आप तब पास कर पाओगे ना अगर राम का अकाउंट आपके पास हो और फर्नीचर का अकाउंट आपके पास हो। ना राम का अकाउंट आपके पास है because Ram का अकाउंट आप क्लोज कर चुके हो, और फर्नीचर अकाउंट भी नहीं है, फर्नीचर अकाउंट भी आप क्लोज कर चुके हो। इसका नाम आपने क्या रख दिया? रियलाइजेशन। और इसका नाम भी अब आपने क्या रख दिया? रियलाइजेशन। अब अगर आप एंट्री पास करने की कोशिश करो तो क्या एंट्री बनेगी? आप बोलोगे फर्नीचर चला गया, इसका मतलब आप ये बोल रहे हो कि रियलाइजेशन चला गया, है ना। सोचना थोड़ा ध्यान से, कितने का? दस हजार का। आप बोल रहे हो ये फर्नीचर हमने राम को दे दिया, फर्नीचर का नाम हमने क्या रखा हुआ है? रियलाइजेशन। तो फर्नीचर जब जाएगा, क्रेडिट what goes out होगा, तो आप फर्नीचर यानी कि रियलाइजेशन को क्रेडिट कर दोगे। क्लियर? दूसरा, राम को ये फर्नीचर मिल रहा है, राम रिसीवर है, तो डेबिट the receiver, पर राम का नाम क्या है? रियलाइजेशन। तो अब आप बोलोगे realisation account डेबिट कितना? बारह हजार। क्लियर? और जो ये डिफरेंस है, ये जो भी डिफरेंस है, ये डिफरेंस भी कहां जाना है? रियलाइजेशन में, because जो भी प्रॉफिट होगा या जो भी लॉस होगा वो अल्टीमेटली रियलाइजेशन में जाना है। तो आपकी क्या जर्नल एंट्री पास हो रही है? आपकी एंट्री बन रही है रियलाइजेशन डेबिट बारह हजार टू रियलाइजेशन बारह हजार। इसका मतलब आपको जर्नल एंट्री पास ही नहीं करनी है। अब ध्यान से समझना, when an asset is given to settle a liability after the accounts have been transferred to realization account, आप कोई भी एंट्री पास नहीं करोगे, कोई भी एंट्री आप पास नहीं करोगे, because asset भी अनरिकॉर्ड हो चुका है, बुक्स में है नहीं, और लायबिलिटी भी अनरिकॉर्ड हो चुकी है, बुक्स में अकाउंट क्लोज हो चुका है। सो क्लोज अकाउंट की आप एंट्री पास कर ही नहीं सकते। आपने कोई नया अकाउंट नहीं खोलना है यहाँ पर कि आप नए अकाउंट खोल दो, आपने तो पुराने खुले हुए अकाउंट सारे बंद करने because business close हो रहा है। क्लियर हुआ? सो एसेट की हमने तीनों बातें समझ ली। यहां पर पढ़ते हैं अब, ये आपको realisation account बना के दिया हुआ है, सारे एसेट्स हमने यहाँ ट्रांसफर कर दिए और सारी लायबिलिटीज जब हमने ट्रांसफर कर दी तो ये वो स्टेज थी जो हमने आज तक सीखी है अभी तक। सो, यहां पर हम बोल रहे हैं कि कौन कौन से एसेट्स को realisation account में ट्रांसफर करते हैं। एक बार हम इसको समराइज कर लेते हैं। ऑल एसेट्स एक्सेप्ट, कौन कौन से नहीं करने, हमें सिर्फ इतना याद रखना है हमने कौन से एसेट ट्रांसफर नहीं करने। अगर हमारे को ये याद हो जाए कि हमें कैश ट्रांसफर नहीं करना, बैंक अकाउंट ट्रांसफर नहीं करना और लॉसेज ट्रांसफर नहीं करने, तो बाकी सब कुछ ट्रांसफर करना है। बाकी सब कुछ का मतलब है चाहे गुडविल अकाउंट हो, चाहे कॉपीराइट हो, चाहे ट्रेडमार्क हो, चाहे टेंजिबल एसेट हो, चाहे इनटेंजिबल एसेट हो, हर एसेट को ट्रांसफर करना है। सिर्फ किसको ट्रांसफर नहीं करना, कैश को, बैंक को या कोई लॉस को। फिक्टिशियस मतलब जैसे कि पी एन एल अकाउंट पड़ा है लॉस, मिसलेनियस एक्सपेंडिचर पड़ा है, एडवर्टाइजमेंट सस्पेंस अकाउंट पड़ा है, या डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंस पड़ा है। ये कुछ अकाउंट्स हैं जो लॉसेज होते हैं, जो एसेट साइड पे होते हैं, इनको ट्रांसफर नहीं करना रियलाइजेशन में, because ये सारे कहां जाएंगे, कैपिटल अकाउंट में चले जाएंगे। ओल्ड पार्टनर ओल्ड रेशियो वाला कॉन्सेप्ट लगेगा इसमें। क्लियर हुआ? एंट्री क्या बनेगी हमारी ट्रांसफर करने की, realisation account को डेबिट कर देंगे और सारे एसेट जो ट्रांसफर किया उनको क्रेडिट कर देंगे। सर ऐसा ही किया है हमने, ये देखो हमने जो भी एसेट ट्रांसफर किया है वो रियलाइजेशन की डेबिट साइड पे आया है। तो एंट्री क्या बनी, realisation account debit to trademark, to patent, to building, to furniture, to stock and to debtor. So हमारे को एसेट्स को ट्रांसफर करना समझ आ गया। सेकंड काम हमने जो आज सीखा है वो ये सीखा है कि हमें लाइबिलिटीज को भी realisation account में ट्रांसफर करना है, पर सारी नहीं करनी। कौन सी करनी है, आउटसाइड लाइबिलिटीज। तो कहता है ऑल लाइबिलिटीज एक्सेप्ट, क्या ट्रांसफर नहीं करना, हमें पार्टनर का कैपिटल अकाउंट ट्रांसफर नहीं करना, अगर पार्टनर का करंट अकाउंट है हमें वो भी ट्रांसफर नहीं करना, और अगर कोई प्रॉफिट्स या रिजर्व्स नजर आ रहे हैं जैसे general reserve, P and L appropriation account, reserve fund, capital reserve, इनको भी ट्रांसफर हमें नहीं करना है। ठीक है, बाकी सारी लाइबिलिटीज जो आउटसाइडर है वो सारी की सारी कहां ट्रांसफर हो जाएंगी, रियलाइजेशन की क्रेडिट साइड पे। तो एंट्री क्या पास होगी, एंट्री पास होगी सारी लाइबिलिटीज को डेबिट करना है और रियलाइजेशन को क्रेडिट करना है। ऐसा ही किया हमने, ये देखो हमने यहां पर रियलाइजेशन को क्रेडिट किया और डेबिट किसको किया, बैंक लोन। तो एंट्री क्या बनी, bank loan debit, creditor debit, bills payable debit, outstanding expense debit to realisation account. Clear हुआ? उसके बाद अगर हम किसी एसेट को सेल करते हैं, अभी मैंने सारा नहीं कराऊंगा आज, अभी मैं सिर्फ रिवाइज करवा रहा हूं जो अभी तक हमने किया है। अगर हम कोई एसेट को सेल करते हैं तो एंट्री क्या बनेगी अब, cash account debit to realisation. आपको यहां पर यह समझना है, यहां पर एसेट का नाम नहीं आएगा, यहां पर रियलाइजेशन के नाम से एंट्री की जाएगी, because आपने सारे एसेट्स रियलाइजेशन में ट्रांसफर कर दिए हैं और रियलाइजेशन में ट्रांसफर होने के बाद एसेट एसेट के नाम से नहीं रहता, वो रियलाइजेशन नाम ले लेता है। ठीक, फिर हमने सीखा कि अगर कोई एसेट पार्टनर लेके चला जाए, जैसे वो फर्नीचर पार्टनर लेके चला जाए, तो आप क्या करोगे, पार्टनर के कैपिटल अकाउंट को डेबिट कर दोगे और एसेट के बदले आप रियलाइजेशन को क्रेडिट करोगे। यहां भी आपने रियलाइजेशन क्रेडिट किया, यहां भी रियलाइजेशन किया। फिर लास्ट काम हमने किया था कि अगर एसेट कोई क्रेडिटर को पे करने के लिए यूज किया जाए, यानी कि अगर हम एसेट उठा के किसी लायबिलिटी को पे कर दें, तो हम कोई भी एंट्री पास नहीं करने वाले हैं। इसका मैंने बहुत सीधा सा आपको आंसर दे दिया था कि अगर आप एंट्री पास करने की कोशिश भी करोगे तब भी आपसे एंट्री पास नहीं होगी, because entry बनेगी क्या, realisation account debit to realisation account. इसका मतलब एंट्री करो ना करो उसका कोई पर्पस नहीं। ठीक, अब यहां पर एक चीज और सीखनी है कि if there is some amount due to creditor that will have to be reduced and the value of asset taken over will also be reduced. इस बात को हम जब प्रैक्टिकल क्वेश्चन करेंगे तब समझ लेंगे। सो, आज हमने जो ये सीखा है वो एसेट से रिलेटेड बातें सारी सीख ली। अभी एक और काम सीख लेते हैं यहाँ पर लायबिलिटी से रिलेटेड, तो हमारा realisation account वाला थोड़ा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। अब देखो कोई लायबिलिटी का क्या कर सकते हो आप। लायबिलिटी जैसे मान लो क्रेडिटर है ना, क्रेडिटर में मान लेते हैं राम के हमने बारह हजार रुपए देने हैं, ठीक। इसका क्या करेंगे, सबसे पहला काम हम क्या करेंगे, हम एक realisation account बनाते हैं, हमने बना रखा है रियलाइजेशन, उसी में सीख लेते हैं। सबसे पहले हम इस राम को यहां पर ट्रांसफर कर देंगे, बाय राम अकाउंट बारह हजार। जैसे ही हम ये एंट्री पास करेंगे, जो लायबिलिटी है राम की वो बुक्स में से खत्म हो जाएगी, पर एक्चुअली राम के पैसे अभी भी हमने देने हैं, ठीक है। अब इसका तीन काम किए जा सकते हैं इसके भी। फर्स्ट, या तो हम राम को पे कर देंगे कैश में, हम राम को बुलाएंगे, राम इधर आ, हमने तेरे बारह हजार रुपए देने हैं, ये पकड़ पैसे और जा, ठीक। सेकंड काम, या फिर हम राम को कोई एसेट दे देंगे। वो जो हमने ऊपर कॉन्सेप्ट सीखा ना, यहाँ पर हमने राम को फर्नीचर दे दिया था, तो हमने वो एसेट के पर्सपेक्टिव से सीखा था, यहां पर हम लायबिलिटी के पर्सपेक्टिव से सीखेंगे कि अगर हम इस लायबिलिटी को पे करने के लिए हम उसको एक एसेट दे देते हैं, तो हमने उसको बोला राम हमारे पास एक फर्नीचर पड़ा है, ये फर्नीचर ले ले। और तीसरा काम कि this liability is taken over by partner. इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि पार्टनर ए कहता है कि राम को जो पैसे देने हैं ना बिजनेस ने, वो पैसे बिजनेस ना दे, वो मैं खुद दे दूंगा, है ना। मिस्टर ए क्या बोल रहा है, मिस्टर ए बोल रहा है कि राम के जो भी पैसे हैं वो मैं दूंगा, बिजनेस नहीं देगा, और बिजनेस फिर मेरे को पैसे दे दे। That means Ram को जो पैसे मिलने हैं वो कौन पे करेगा, मिस्टर ए, और मिस्टर ए उसके पैसे किससे लेगा, बिजनेस, ठीक है। तो इसको बोलते हैं liability taken over by a partner. इन तीनों केसेस में एंट्री क्या पास करेंगे, जब हम राम को बोल रहे हैं कि तू ये बारह हजार रुपए हमसे ले ले, है ना, तो हमने राम को बुलाया, राम इधर आ, हमारे से बारह हजार रुपए ले जा। तो राम जब हमारे पास आएगा और हम उसको बारह हजार रुपए पे कर देंगे तो एंट्री क्या बनेगी? एंट्री बनेगी realisation account डेबिट बारह हजार टू कैश अकाउंट बारह हजार। ऐसा क्यों? कैश हमारा चला गया, क्रेडिट what goes out, और राम is the receiver, लेकिन राम अब राम के नाम से थोड़ी है। Once Ram has been transfer to realisation, अब राम का नाम क्या है? रियलाइजेशन। तो यहां पर होना तो राम डेबिट चाहिए था, पर राम का हमने नाम चेंज कर दिया, तो नाम क्या है? Realisation account to cash. ये एंट्री कैसे आएगी realisation account के अंदर? ये एंट्री यहां पर आएगी अब, realisation account debit to cash बारह हजार रुपए, ठीक है। So if liability is paid in cash, तो ये एंट्री हमें समझ आ गई। ये तो हम सीख ही चुके हैं। अगर राम को हम फर्नीचर दे देते हैं तो ये बात तो हम ऊपर कर चुके हैं, तो इसको आप लिखो सेम एज डन अबव, इसको फिर से मैं नहीं समझा रहा। यहां पर क्या है, मिस्टर ए कह रहे हैं कि राम के जो बारह हजार रुपए हैं वो मैं दूंगा, ठीक है। तो हम क्या एंट्री पास करेंगे? राम के बारह हजार तो मिस्टर ए देगा, लेकिन मिस्टर ए को तो पैसे देने हैं ना हमने। सो मिस्टर ए को जो पैसे देने हैं वो एंट्री बन जाएगी एज कैपिटल अकाउंट को हम करेंगे क्रेडिट बारह हजार, और क्योंकि हमने राम के पैसे दिए हैं ये, तो राम होना चाहिए डेबिट, पर राम राम के नाम से डेबिट नहीं होगा, राम डेबिट होगा realisation account के नाम से। तो realisation account debit बारह हजार टू मिस्टर ए। तो हुआ बेसिकली ये कि अब राम को पैसे हमने नहीं देने, पर हमने किसको पैसे देने? ए को। तो ए हमारा क्रेडिटर बन गया और राम हमारा क्रेडिटर नहीं रहा। ये एंट्री भी यहां पर पोस्ट कर दोगे, टू एज कैपिटल बारह हजार रुपए, ठीक है। So this is how asset and liability has to be treated at the time of dissolution. So liability अगर पे करोगे कैश में, रियलाइजेशन टू कैश एंट्री होगी। अगर लायबिलिटी पार्टनर ले जाएगा तो रियलाइजेशन टू पार्टनर कैपिटल होगा, और अगर लायबिलिटी एसेट से पे ऑफ होगी, अगर लायबिलिटी एसेट से पे ऑफ होगी तो वो पॉइंट नंबर सेवन ही है। आप एक काम करना, मैं इसके आगे फर्दर आज नहीं करा रहा, इतना कॉन्सेप्ट आप एक बार फिर से रिवाइज करना, और जब हम नेक्स्ट क्लास में आएंगे so will continue with full fledged question जहां पे हम realisation account बनाना सीखेंगे। So will meet in the next class. Bye.